रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे rewari ki badi khabron के बारे में, तो वीडियो करते हैं शुरू। देखिए, सबसे पहले आपको बड़ी खबर मैं बता देता हूँ। rewari के अंदर जो bawal जगह है, bawal के अंदर एक गांव आता है खेड़ी, वहाँ पर एक व्यक्ति के साथ बड़ी ठगी देखने को मिली है। एक लाख रुपए की उसके साथ ठगी करी। और देखिए, ठगी कोई साइबर तरीके से हम यह कह सकते हैं, साइबर क्राइम नहीं किया। देखिए कैसे ठगी हुई है उसके साथ। वो व्यक्ति एसबीआई बैंक के अंदर रुपए जमा कराने के लिए गया था। एक लाख रुपए के आसपास उसके पास रुपए थे और जब वो बैंक में रुपए जमा कराने के लिए गया तो बैंक में उसका कुछ पैन कार्ड वगैरह लिंक नहीं था, जिसके चलते बैंक ने कहा कि आपका पैन कार्ड लिंक नहीं है, पहले वो लिंक कराइए। तभी वहाँ पर एक व्यक्ति आया जो उस पर नज़र रख रहा था कि मतलब उसके पैसों पर नज़र रख रहा था। इसके बाद वो व्यक्ति सोचा कि अगर यहाँ पैसे जमा नहीं हुए तो कोई बात नहीं, मैं अपने दूसरे वाले अकाउंट में जमा कराता हूँ पीएनबी बैंक के अंदर। वो व्यक्ति एसबीआई से सीधा पीएनबी में चला गया और पीएनबी में जैसे ही वो फॉर्म वगैरह भरने लगा पैसे जमा कराने के, तभी उसने अपना जो बैग है वो साइड में रख दिया और जो शातिर ठग था उसने उसके बैग से पैसे निकाल लिए। और जब व्यक्ति ने देखा अपने बैग में तो उसे एक भी रुपये उसमें नहीं मिला। इसके बाद उसने शोर मचाया, लेकिन तब तक वो शातिर ठग भाग चुका था। मतलब बैंक के अंदर से उस व्यक्ति के लगभग एक लाख रुपए चोरी कर लिए गए। आप देख सकते हैं कि ये घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही है, तो आप लोग भी बैंक में जाए तो बहुत ही संभल कर जाए। और देखिए, पैसे तो साइड में रख के ही बिल्कुल ना, आप पैसे अगर साइड में रख दिया तो आपके पैसे गायब हो सकते हैं। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर आपको बताता हूँ, rewari में यह परेशानी बढ़ रही। देखिए, मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैंने आपको बताया भी था एक दो दिन पहले कि डेंगू के मरीज rewari जिले के अंदर अगर हम डेंगू के मरीज के बारे में बात करें तो लगभग दोहरा शतक लगाने वाले, मतलब दो सौ के आसपास केस होने वाले हैं। सिर्फ rewari rewari अगर हम शहर से बात करें तो लगभग सौ केस के आसपास आ चुके हैं और रोज़ाना पाँच केस आ रहे हैं। और मैं आपको फिर से बता रहा हूँ कि प्लीज़ आप लोग संभल कर रहिए, क्योंकि जो डेंगू के केस है लगातार बढ़ रहे हैं, रोज़ाना पाँच छः लोगों को नए केस हम देखने को हम कह रहे हैं मिल रहे हैं। तो इसके चलते सरकार भी बार बार कहे कि आप लोग संभल कर रहिए। इसके बाद कोई भी आपको दिक्कत हो या सिम्टम कोई भी दिखाई दे, बुखार या जुकाम कैसे भी अगर ठीक नहीं हो तो प्लीज़ डॉक्टर को ज़रूर जाके एक बार चेक कराएं। इसके बाद बड़ी खबर तीसरी, cet exam से रिलेटेड आप सभी ने मैं बता देता हूँ, rewari के अंदर काफ़ी लोगों ने भर रखा है सीईटी का एग्ज़ाम, तो उसके चलते आप सभी को बता देता हूँ बड़ी खबर यही है कि cet exam जो पाँच छः नवंबर को होने वाला है उसको बारे में एक खबर आई है। खबर ये है कि जो भी बच्चा, चाहे उसका सेंटर गुड़गांव, फरीदाबाद, सोनीपत, पलवल कहीं भी आया हो, वो बस स्टैंड जाए और आज से लगभग नौ बजे के बाद से आप जाके अपनी बुक करवा सकते हैं। बस है जो भी जहाँ भी आपको जाने वहाँ की बस, बस है उसको आप बुक करा सकते हैं। और इसके बाद आपको फ्री सेवा मिलेगी, बिल्कुल फ्री आप बस के अंदर जाओगे और आपके सेंटर तक बस लेके जाएगी और वापस आपको rewari बस स्टैंड तक छोड़ देगी।
ये बड़ी हम कह सकते हैं सरकार ने बहुत अच्छी पहल चलाई है जिसमें फ्री आप सभी जा सकते हैं। और अगर कोई हम कह सकते हैं लड़की है तो उसके साथ उसकी मम्मी पापा या कोई भी भाई बहन जो भी गार्जियन या पेरेंट्स कोई भी जाना चाहता है तो उसकी भी टिकट नहीं लगेगी। ये सिर्फ लड़कियों के लिए, लड़कों के साथ अगर उनका पेरेंट्स या कोई जाते हैं तो उनकी टिकट लगेगी, लेकिन अगर कोई बच्चा सीईटी का एग्ज़ाम देने जा रहा है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, उसकी टिकट नहीं लगेगी। ठीक है, तो rewari की जितनी बड़ी खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और भी सीईटी से या किसी भी रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो भी हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। धन्यवाद।